चुनावी नतीजे आने से पहले modi पहुंचे दुबई। क्या modi को सता रहा है हार का डर? दुबई में भीड़ से किसने लगवाए modi के लिए ऐसे नारे? दोस्तों, पीएम modi और बीजेपी ने क्या ये मान लिया है कि भारत में वोट अंधभक्ति की मार्केट में काम पर नहीं, विदेश में मान सम्मान पर ज्यादा मिलते हैं? इसीलिए क्या विदेशी धरती से चुनावी नारे मैनेज किए जा रहे हैं? पीएम modi दुबई पहुंचे और उन्होंने वहां अप्रवासी भारतीयों से मुलाकात की और इस मुलाकात का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें देखिए अप्रवासी भारतीय प्रधानमंत्री modi के लिए क्या नारे लगाते हैं। तो दोस्तों, दुबई में नारे लग रहे हैं कि हर हर modi, घर घर modi। इस मुलाकात में ग्रेस होना चाहिए। आप पढ़े लिखे लोगों की तरह व्यवहार करें। आप किसी चुनावी रैली में नहीं आए हैं जो अब की बार 400 पार के नारे लगा रहे हैं। अगर आपको देश के प्रधानमंत्री ने बुलाया है तो ये बहुत ही सम्मान की बात है। ये कहना कि भारी भीड़ उमड़ी, ये सब फालतू की बातें हैं दोस्तों। भारी भीड़ उमड़ती नहीं है, बल्कि लोगों को बुलाया जाता है। इसमें साधारण सी बात है कि भीड़ को तो नहीं पता होता है कि प्रधानमंत्री modi आने वाले हैं। भीड़ को बताया जाता है कि modi इतने बजे आएंगे, उसके बाद उनके आने जाने की व्यवस्था की जाती है, तब वो भीड़ वहां पर आती है और प्रधानमंत्री modi से मुलाकात करती है। हालांकि दोस्तों, इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर किसी को भी देश के प्रधानमंत्री के ऑफिस की तरफ से या फिर सरकार की तरफ से ऐसे निमंत्रण दिया जाएगा और या फिर दूतावास की तरफ से निमंत्रण जाएगा तो ये एक सम्मान की बात है। और वाकई में दोस्तों, ये काम जनता के लिए काफी बड़ी बात होती है, क्योंकि पीएम modi से मिलना, उनके साथ फोटो खिंचवाना, ये आम आदमी के लिए ऐतिहासिक पल हो जाता है, उसे ताउम्र ये याद रहता है। लेकिन वहां जाकर आपको ग्रेस के साथ व्यवहार करना चाहिए। और अगर आप इतने ही प्रभावित हैं कि आप एक पार्टी के अंधभक्त की तरह व्यवहार करते हैं और नारे लगाते हैं कि अब की बार 400 पार, तो आपको भारत में आकर व्यापार करना चाहिए, नौकरी करनी चाहिए। modi जी ने ऐसा रामराज ला दिया है तो आपको यहाँ आकर सब कुछ संभालना चाहिए। विदेश में पराई जगह के बीच क्या है?
अगर सब कुछ इतना रामराज आ गया है, मोदी जी के राज में सब अमृत काल आ गया है, रोजगार समृद्धि आ गई है, तो फिर इन लोगों को जो 400 पार का नारा दे रहे हैं विदेशी धरती से, उन्हें फिर यहाँ आकर काम भी यहीं से करना चाहिए। दोस्तों, हकीकत ये भी हो सकती है कि इन लोगों को बोला गया हो कि आपको ये वाला नारा लगाना है दोस्तों, क्योंकि ये सब मैनेजमेंट करवाता है, क्योंकि आजकल सब कुछ चुनावी मैनेजमेंट का ही खेल है। फिलहाल दोस्तों, आप प्रधानमंत्री मोदी के लिए विदेशी धरती से ऐसे नारे लगाने वालों पर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करें और आपके अपने चैनल KABEER NEWS को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नमस्कार।